श्री वेंकटेशाय नमः। मैं professor S V S S Narayana Raju YouTube channel में आप सबका मैं स्वागत करता हूँ। आधुनिक hindi साहित्य के छायावादी युग के अमर काव्य Kamayani के Ida Sarg से संबंधित आज मैं और एक पद की व्याख्या अब करने जा रहा हूँ। मनु जब यह विचार कर ही रहे थे कि वे श्रद्धा से रहित हो गए हैं, इस कारण ही यह आज की दुर्दशा हुई है। उनका भाव कुछ और था। उसी समय काम की चेतावनी आकाश में ऊंचे स्वर में गूंज उठी और इन पंक्तियों में उसी चेतावनी को ही प्रस्तुत किया है। अब इन पंक्तियों में जयशंकरप्रसाद जी ने किस प्रकार अभिव्यक्त किया, अब हम देखेंगे। इस पद की सबसे पहले पद और पद के साथ साथ पद की व्याख्या भी देखेंगे। मनु तुम श्रद्धा को गये भूल, उस पूर्ण आत्मविश्वासमयी को उड़ा दिया था समझ तूल। तुमने तो समझा असत विश्व जीवन धागे में रहा झूल। जो क्षण बीते सुख-साधना में उनको ही वास्तव लिया मान। वासना-तृप्ति ही स्वर्ग बनी, यह उल्टी मति का व्यर्थ ज्ञान। तुम भूल गए पुरुषत्व मोह में कुछ सत्ता है नारी की, समरसता है सम्बन्धी बनी अधिकार और अधिकारी की। जब गूंजी यह वाणी तीखी कंपित करती अंबर अकूल, मनु को जैसे चुभ गया शूल। अब कठिन शब्दार्थ देखेंगे। आत्मविश्वासमयी, जिसका स्वरूप ही आत्मनिष्ठा है, आत्म प्रेरणा में विश्वास रखने वाली तथा तदनुकूल आचरण रखने वाली। तूल अर्थात रुई की भांति तुच्छ। तूल समझ उड़ा दिया, रुई के समान हीन समझकर उपेक्षा की। असत, जिसका वास्तविक अस्तित्व नहीं है, अर्थात नाशवान। असत विश्व निस्सार संसार। जीवन धागे में रहा झूल, जीवन कच्चे धागे में झूल रहा है जो एक ही झटके में नष्ट हो सकता है। सुख साधना, सुखों को प्राप्त करना, सुखमय जीवन के साधन। पुरुषत्व मोह, अपने पुरुष होने के अहंकार से छाने वाला अज्ञान, मनुष्यता का अहंकार। सत्ता, महत्व, अस्तित्व। स्वर्ग, जीवन का अभीष्ट आनंद। समरसता, समान रुचि रखना, सुख और दुख में समान भाव से रहना, समानता या समान भाव, सामरस्य। वास्तव, सार्थक, यथार्थ। उल्टी मति अर्थात विपरीत बुद्धि। अंबर, आकाश, अकूल, अनंत, अत्यंत, असीम। व्यर्थ ज्ञान, असत्य विचार। तीखी, तीक्ष्ण, तीव्र। शूल, कांटा, बाले की नोक। चुभ गया शूल, कांटा लग गया, अर्थात हृदय में कसक उत्पन्न हो गई। अब व्याख्या देखेंगे। मनु तुम श्रद्धा को गए भूल, उस पूर्ण आत्मविश्वासमयी को उड़ा दिया था समझ तूल। तुमने तो समझा असत विश्व जीवन धागे में रहा झूल। अब मनु से काम ने कहा है, हे मनु, तुम श्रद्धा को भुला बैठे हो, उसका वास्तविक स्वरूप आत्मा पर विश्वास है, उसको तुमने रुई समझकर उड़ा ही दिया। यहाँ कवि का कहने का आशय है कि रुई हल्की होती है, वो हवा में उड़ जाती है। तुमने अर्थात मनु ने श्रद्धा को उस रुई की भांति हल्की महत्वहीन समझकर उसकी उपेक्षा कर दी। तुमने तो यह जाना कि यह संसार वास्तव में असत, मिटने वाला है, इसी इस समय के लिए है, लेकिन जीवन रूपी सूत्र के सहारे मकड़े के जाल की भांति झूल रहा है। यहाँ का कहने का तात्पर्य है कि कुछ जैसे कोई वस्तु किसी कच्चे धागे के साथ बंधी हुई अदर में टंगी हो, किसी सहारे पर ना टिकी हो, तो वो तभी तक सुरक्षित रहती हैं जब तक कि वो धागा टंगा है। धागे के टूटते ही वस्तु नीचे गिर जाएगी और टूट जाएगी।
जो क्षण बीते सुख साधना में उनको ही वास्तव लिया मान। वासना-तृप्ति ही स्वर्ग बनी, यह उल्टा मति का व्यर्थ ज्ञान। तुम भूल गए पुरुषत्व मोह में कुछ सत्ता है नारी की। यहाँ देखिए, इसी प्रकार जीवन काल तक ही संसार का अस्तित्व है। जीवन क्योंकि अस्थायी है, इसलिए संसार भी अनित्य है। इस आधार पर तुम्हारी धारणा यह बन गई कि जो क्षण सुखों को भोगने में बीत जाए उतना ही जीवन है, उसी के लिए प्रयत्न करना चाहिए। अपनी लालसाओं को पूरा कर लेना ही तुम्हारी दृष्टि में स्वर्ग प्राप्ति हो गई। यह तुम्हारी बुद्धि विपरीत दिशा में घूम गई, भ्रम में पड़ गई। इसीलिए उस भ्रांत बुद्धि से जो कुछ तुमने जाना वह सब निस्सार है, उससे तुम्हें कभी सुख मिलने वाला नहीं है। जैसे पूर्व की ओर जिसे जाना हो, वह यदि पश्चिम दिशा को पूर्व दिशा समझकर चल दें तो कभी भी अपने गंतव्य पर पहुंच ही नहीं सकता। इसी प्रकार विपरीत बुद्धि होने के कारण तुम्हें यथार्थ ज्ञान नहीं जान सके कि पुरुष ही सब कुछ नहीं है, यहाँ नारी का भी कुछ महत्व है। वह केवल पुरुष के उपभोग की वस्तु नहीं है। समरसता है संबंधी बनी अधिकार और अधिकारी की। जब गूंजी यह वाणी तीखी कंपित करती अंबर अकूल, मनु को जैसे चुभ गया शूल, मनु को जैसे चुभ गया शूल। देखिए, पुरुष की भांति उसकी भावनाएं, उसका सुख दुख का अनुभव करना, यही समरसता, अधिकार और अधिकारी का संबंध होता है। यहाँ कवि का कहने का तात्पर्य, मतलब कवि का आशय है कि तुम समझते हो कि पुरुष होने के नाते नारी पर मेरा अधिकार है, मैं अधिकारी हूँ, उसे कहने का अधिकार अधिकारी का है, वही अधिकृत का भी है। जैसे पुरुष की भावनाओं और इच्छाओं का महत्व है, वैसे ही स्त्री की भावनाओं और इच्छाओं का महत्व है, वैसे ही स्त्री की भावनाओं, इच्छाओं और सुख दुख का भी महत्व है। इस बात को तुमने नहीं समझा है।
जब उस असीम आकाश में यह कठोर शब्दों वाली आवाज गूंजी तो सुनकर मनु को बहुत खली। उन्हें लगा जैसे उनकी छाती में बाले की नोक चुभ गई है। इस पद की विशेषताएं देखेंगे। जयशंकरप्रसाद जी ने प्रस्तुत पद में मिथ्या ज्ञान का उल्लेख करते हुए संसार को असत और जीवन को क्षणभंगुर की संज्ञा से अभिहित किया है, क्योंकि प्रत्याभिज्ञान दर्शन के अनुसार कवि कविवर जयशंकरप्रसाद जी संसार को सत्य सतत चिर सुंदर स्वीकार करते हैं। और यहाँ कवि जयशंकरप्रसाद जी ने अनेक दार्शनिक विचार प्रस्तुत किए हैं, जैसे संसार की वास्तविक असत्ता, क्षणिकवाद, देहात्मवाद या शरीर को ही आत्मा मानने वालों का मत। आत्मा का महत्व विशेष रूप से चार्वाक लोग शरीर के अतिरिक्त कोई अन्य आत्मा स्वीकार नहीं करता है। उनका मत यह है कि यावज्जीवेत सुखम जीवेत ऋणम कृत्वा घृतम पिबेत भस्मीभूतस्य देहस्व पुनरागमनम कुतः। इसका अर्थ यह है कि वे लोग स्वर्ग और नरक इसी लोक के सुख और दुख को मानते हैं। मनु यद्यपि स्वर्ग प्राप्ति के नाम पर यज्ञ करते हैं, तदापि उन्हें वासना-तृप्ति को ही स्वर्ग मानने वाला कहा है। इसके विपरीत श्रद्धा आत्मा की सत्ता को मानने वाली है। वह सर्वभूतात्मवाद अर्थात सभी प्राणियों में आत्मा है, इस सिद्धांत को स्वीकार करने से हिंसा के विरुद्ध है। बौद्ध लोग भी संसार को क्षणिक और नाशवान तो स्वीकार करते हैं, पर इस आधार पर लौकिक भोगों को भोगने के पक्ष में नहीं है। यहाँ कविवर जयशंकरप्रसाद जी ने उड़ा दिया था समझ तूल, जीवन धागे में रहा झूल, मनु को जैसे चुभ गया शूल आदि पदों में मुहावरों का प्रयोग किया है, जिनमें लाक्षणिकता के साथ साथ भाव व्यंजकता भी पूर्णतः विद्यमान है। जयशंकरप्रसाद जी ने इस पद में रुई के बिंब के माध्यम से श्रद्धा की स्थिति और शूल के बिंब के माध्यम से मनु की व्यथा की अत्यंत सशक्त अभिव्यक्ति की है। प्रस्तुत पद में उपमा रूपक अलंकार है। बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्रीमन्नारायण।